हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है और बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो है, तो वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बताएंगे कि यदि आपके शरीर पर है जो किसी प्रकार की खुजली होती है और आप बहुत ही परेशान हो तो किस तरीके से आप है जो घर पे ही है जो उस समस्या को है जो ठीक कर सकते हो। इसके लिए हम आपके लिए बहुत ही खास है जो नुस्खे लेके आए हैं। शरीर पर होने वाली खुजली को आप है जो घरेलू नुस्खों द्वारा भी है जो ठीक कर सकते हो, डॉक्टर के पास ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स जान लेते हैं ये खुजली किस लिए हो जाती है हमारे शरीर पे। दूषित पानी या फिर दवाइयों का है जो गलत सेवन होने के कारण ही हमारे शरीर में है जो खुजली की समस्या है जो देखने को मिलती है। इस समस्या से बचने के लिए एक बहुत सारे है जो घरेलू उपाय हैं जो आप कर सकते हो, ठीक हो सकते हो।
गंदगी, एलर्जी या फिर अन्य कारणों से होने वाली खुजली आपकी त्वचा को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। इसके साथ साथ दूषित पानी या फिर दवाइयों का जो सेवन करने के कारण भी शरीर में है जो खुजली की जो समस्या है वह उत्पन्न हो जाती है।
तो इस समस्या से बचने के लिए कुछ ऐसे घरेलू उपाय हैं जो आपको बताए जा रहे हैं हमारे द्वारा, जिसे करने के बाद आपको जल्द से जल्द है जो इस समस्या से है जो छुटकारा मिल जाएगा। तो वो कौन कौन से हैं जो घरेलू उपाय हैं जो आप कर सकते हो, एक एक को है जो आराम से जानिए और सुनिए। तो आपको किन किन बातों का है जो ध्यान रखना है खासकर, तो आप जान लीजिए। जिस पानी से नहा रहे हैं वह पानी साफ सुथरा और उसमें किसी प्रकार की है जो गंदगी नहीं होनी चाहिए। नहाने के पानी में आपको क्या करना है कि नींबू की दो चम्मच रस है वह डाल लेना है और उसके बाद ही आपको है जो नहाना है। दूसरा सबसे बेस्ट तरीका है नीम की पत्तियों को उबाल कर उस पानी से नहाना है आपको। शरीर और त्वचा में मौजूद जो कीटाणु होते हैं वह सारे नष्ट हो जाएंगे और खुजली की जो परेशानी है उससे आपको निजात है जो ज़रूर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आपको जो किसी प्रकार की भी खुजली होती है तो आपको क्या करना है कि नीम की पत्तियों को अच्छे तरीके से पानी में उबालना है, फिर रोज़ है उस पानी से आपको नहाना है। आपको ज़रूर ज़रूर हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। तीसरा तरीका है लहसुन की कुछ कलियां लेकर उसे सरसों के तेल में डालकर गर्म करें। जब वे कलियां पूरी तरह से जल जाए तो उस तेल को छान कर पूरे शरीर में उसकी अच्छे से है जो मालिश करनी है आपको। चौथा तरीका है तिल या फिर सरसों के तेल को गर्म करके ठंडा कर तेल से की गई मालिश से विकार खत्म होकर खुजली की समस्या में राहत मिलती है। तीन ग्राम जीरा और पंद्रह ग्राम सिंदूर को पीसकर सरसों के तेल में पकाए। एक बार इस तरीके से यदि आप लेप करेंगे, मालिश करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, खुजली के बारे में हमने आपको जो भी बताया, ये वीडियो आपको कैसा लगा एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको है जो खुजली में ज़रूर ज़रूर राहत मिलेगी। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बना के रखना। Thank you so much all friends.